हेलो बच्चो गुड मॉर्निंग क्लास सेकेंड यह आपकी ग्रामर की बुख है आज का मारा फॉस्ट चैप्टर है अल्फावेटकल और्डर अल्फावेटकल मिस कोई भी सब अच्छर जो क्रम से लिखे जाते हैं और्डर मिस और वो उसको आदेश देता है अल्फावेट व वरण माला बोलते हैं एंगलिस में अल्फावेट अल्फावेट किसे कहते हैं यहाँ पर बताया गया है एन अल्फावेट is a set of letter from a to z जो वरण माला होता है लाइन से करम से लिखा होता है उसे वरण माला कहते हैं अंग्रेजी में जो वरण माला है उसकी संख्या 26 है यहाँ पर देखी लिखा है यह इंगलिस के अल्फावेट है जिसकी संख्या 26 है आप गिन लो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ सौरी फिर से गिनते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननिस बीस इक्किस पाइस तेश चोविस पच्चिस चब्विस यह 26 हैं नेक्स्ट है अलफा वैटकल आउर्डर करम संख्या से जो लिखी जाते हैं वडमाला असेट आफ लेटर्स अच्छरों के क्रम को A to Z is used in a fixed order जो हम परियोग करते हैं वो निर्धारित होता है हमें किसके बाद कौन सा अच्छर लिखना है इस फिक्स्ट आउर्डर आफ लेटर जो यह जो निर्धारित आदेश लेटर करता है called an alphabetical order उसे ही alphabet उसे ही वडमाला करम संख्या कहते हैं इंग्लिस में या हिंदी में होता है लाइन से पूरा दिया रहता है इंग्लिस में क्या है इसका निर्धारित होता हमें कौन से अच्छर के बाद कौन सा अच्छर लिखना है जैसे A के बाद B, B के बाद C, D, E, F, G ऐसे हम लिखेंगे A के बाद हम C नहीं लिख सकते, D के बाद H नहीं लिख सकते, क्योंकि ऐसा करना गलत होगा, यहाँ पर example देखे, look at this group of later, यहाँ पर देखे जो अच्छरों के समू है, A, C, E, D, F, D, यह जो दिया हुआ है, क्रम से नहीं है, जो की गलत है, यहाँ पर जो अल्फा वैटकल दिया गया है, वो क्रम संख्या में नहीं है, नीचे देखे, A, B, C, D, E, F, यह हमारा सही है, यह गलत है, अल्फा वैटकल ओर्डर, अब यहाँ पर देखे, A के बाद B, B के बाद C, C के बाद D, E, F, यह हमारा सही है, इसकी क्रम संख्या, यहाँ पर क्या आता है, A, Put the following in अल्फा वैटकल ओर्डर, यहाँ पर यह क्रम से नहीं दिया गया है, हमको इसमें क्या करना है, यहाँ अच्छरों को यहाँ पर क्रम से लिखना है, देखे, A, तो सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे, A, A के बाद क्या लिखेंगे, B, जो की यहाँ दिया हुआ है, B के बाद, C, C के बाद, D, D के बाद, E, इसके बाद, F, अब यह हमारा करम से हो गया, A, B, C, D, E, F, यहाँ पर कैसे दिया है, A, D, A, F, V, B, तो यह करम इसका गलत है, दूसरा है हमारा, यह F हो गया, F के बाद क्या आता है, G, जी हो गया, G के बाद, यच, यच के बाद, हम आई लिखेंगे, I हो गया, I के बाद क्या आता है, J, J के बाद, K, यह हो गया, G, यच, यच, J, K, तीसरे में क्या है कि बाद L तीसरे में लिखना है M यन यम यन हो गया O P Q क्यों हो गया Q के बाद R यहां पर लगेंगे Yes T U V W X Y Z के हमारा Alphabetical order सही हो गया यहां पर गलत गलत दिया गया था आगे पीछे था क्रम से नहीं लिखा हुआ था यहां पर हमने इसको क्रम से लिख दिया है B है हमारा Arrange the words in alphabetical order Arrange the words in alphabetical order यहां पर जो words है इसको भी हमें वैसे ही लिखना है जैसे यहां पर हमने लिखा है क्रम से वैसे हमें यहां पर भी क्रम से ही लिखना है A Apple तो हमें यहां पर पहले Apple लिखेंगे Apple लिखेंगे A दबल पे Apple हो गया Apple के बाद क्या आता है A फिर B बनाना हो गया बनाना के बाद क्या आता है A हो गया B हो गया यहां पर देखेंगे C C है नहीं तो A, B, C, D, E F, G G है तो graphs लिखेंगे graphs हो गया graphs के बाद G के बाद H, I, J, K, L, M हम यहां पर Mango Mango हो गया Mango के बाद क्या बसता है Orange Orange यह हमारा Alphabet का लॉर्डर सही से लिख गया दूसरे भी क्या है potato, tomato onion, branzal, cabbage तो पहले हम ब्रैंजल को यहां लिखेंगे B, R, I यान J, A, L ब्रैंजल हो गया ब्रैंजल के बाद हमें कैवेश लिखना है C, A, W A, G, E कैवेश हो गया कैवेश के बाद हमें कैवेश लिखना A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M N, O O के बाद onion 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 के बाद हमें लिखना है potato Potato में सालू उसके बाद tomato यह हमारा टू तक complete हो गया है ऐसे ही आपको 3, 4, 5 Alphabet करके आपको भी ऐसे ही Alphabet से सही line में लिखना है कौन सा word किसके बाद आता है वही हमको भी हमने किया है और आपको भी वही करना है तो 3, 4, 5 आपको complete करना है अपने notebook में इसको सही से note कर लीजीगा Next है हमारा Write the names of your family members यहाँ पर आपको अपने family में जितने सारे लोग हैं उनका नाम लिखना है तो 1st पर हमारे आते हैं Mother M-O-T-H-E-R Mother Second पर father F-A-T-H-E-R Father हो गए Third पर Brother Brother हो गए Brother के बाद sister four पर Sister हो गए फिर ग्रैंड मा G-R-A-N-D Grand मा यह ग्रैंड मदर Six हैं ग्रैंड फादर यह ग्रैंड फादर Mother मम्मी Father पिता Brother भाई Sister बैन Grandma दादी Grandpa दादा Now write their names in correct alphabetical order यहाँ पर हमें alphabetical order लिखना है A हो गया दूसरा B तेसरा C C के बाद क्या आता है D E F यह हो गया हमारा Complete हो गया Put the following in alphabetical order इसमें हमें क्रम से लिखना था कौन सा अच्छर किसके बाद आता है यहाँ पर देखिए क्रम से लिखा हुआ है इसमें आगे पीछे है यह हमको यहाँ पर सही सही लिखना था Next Are in the words alphabetical order जो हमने यहाँ पर किया था वही चीज हमें यहाँ पर भी करना है जो शब्द यहाँ पर दिये हुए है वही हमको भी करम से यहाँ पर लिखना है हमने दू में आपको बता दिया है Third, Fourth, Fifth आपको अपने मन से करना है अपने notebook में लिख लीजिएगा C है हमारा Write the name of your family members हमारे family परिवार में सदस्यों की संख्या क्या है कौन-कौन रहता है हमारे परिवार में तो परिवार में कौन-कौन रहता है मम्मी, बापा, भाई, बहन, दादा, दादी इतने सारे लोग होते हैं Now write their names यहां पर हमें alphabetical order क्रम से लिखना था तो A के बाद A B, C, D, E, F हमारा chapter यहां पर end होता है खतम होता है Next में हमारा second chapter आएगा Words शब्द आएंगे जो कि हम आप लोगों को कल बताएंगे आज के लिए बस इतना ही